नमस्कार, Food Cravings Unlimited में आपका स्वागत है। तो आज की हमारी रेसिपी है vrat ka paratha. Vrat ka paratha हम यूजुअली व्रत में खाते हैं। तो आज हम देखेंगे इसको कैसे बनाना है। उसके लिए मैंने लिया है एक बाज़ार से आटा लाया है, यह आपको बाज़ार से इजीली मिल जाएगा। तो इसमें रहता है राजगिरा, साबूदाना और भगर का आटा मिक्स रहता है। और अब हम इसमें डालेंगे नमक, ऐड करेंगे मूंगफली के दाने का पाउडर। यहाँ पे मैंने मूंगफली के दाने पीस लिए हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च कूटी हुई, तीन हरी मिर्च मैंने यहाँ पे कूट ली थी, हरा धनिया। और अब हम इसमें डालेंगे बॉयल पोटैटोज़। यहाँ पे मैंने एक बड़ा बॉय पोटैटो लिया था, उसको अच्छे से बॉईल कर लिया था। अभी हम सबको मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हो। इसको पानी थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से आटा तैयार करना है। हम रोटी के लिए जैसा आटा बनाते हैं वैसा ही आटा बनाना है। ये देखो यहाँ पे आटा मैं बन के तैयार है, सॉफ्ट बना है अच्छे से। अब हम इसके पराठे तैयार कर लेंगे। इसको थालीपीठ भी बोलते हैं। तो एक पॉलीथीन पे मैंने एक छोटे साइज़ का सर्कल करके लिया था, उसको मैं ऐसे साइड साइड से प्रेस करके रोटी के जैसा आकार दूंगी। देखो हमारी ये उंगलियों के साथ उंगलियों से उसको दबाना है। थोड़ा ऑयल लेना है हाथ पे और फिर उसको प्रेस करना है, उससे वो चिपकेगा नहीं हाथ को। यूनिफॉर्मली प्रेस करना है उसको, ऐसा कम ज़्यादा कम ज़्यादा नहीं रखना है, नहीं तो वो अच्छे से पकेगा नहीं। ये देखो हमारा Paratha बनके तैयार है। साइड से थोड़ा ऑयल लगा लेंगे और अब हम इसमें बीच में एक होल बना लेंगे। उससे क्या होता है, Paratha बीच में से अच्छे से पकता है। अब एक तवे पे मैंने थोड़ा ऑयल डाल दिया था, आप घी का भी यूज़ कर सकते हो। और इसमें हम Paratha डाल देंगे। अब साइड से थोड़ा ऑयल डालेंगे और इसको दो मिनट के लिए ढक के रखेंगे। दो मिनट के बाद ये एक साइड से पक जाता है। देखो अब इसको हम पलट देंगे और अच्छा दूसरे साइड से सेक लेंगे अच्छे से। पराठे को पकने को तीन से चार मिनट लगते हैं।
ये देखो हमारा Paratha पक्के तैयार है, खाने के लिए रेडी है। अब हम इसको सर्व करेंगे। एकदम क्रिस्पी लग रहा है। इसके ऊपर डालूँगी मैं बटर का क्यूब। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो। Thanks for watching my recipe.